हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने द RAYS INSTITUTE के यूट्यूब चैनल पर। बच्चों आइए, जैसा हम लोगों ने पिछले video लेक्चर में class 11th की MATHS NCERT हम लोग देख रहे थे, उसके हमने कॉन्सेप्ट को बहुत बेहतरीन ढंग से हम लोगों ने समझ लिया था, ठीक है। तो आज आइए हम लोग उसकी एक्सरसाइज को 1.1 को अच्छे से इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो एक्सरसाइज जो बच्चे इस video लेक्चर में ज्वाइन हो रहे हैं, ठीक है, जो बच्चे जिनको बच्चों को नहीं पता था वो धीरे-धीरे इस video लेक्चर को ज्वाइन कर रहे हैं, तो वो video लेक्चर फर्स्ट को जरूर देखें, क्योंकि अगर वो video लेक्चर फर्स्ट देखेंगे तभी उन, उनको आज का जो video लेक्चर है वो समझ में आएगा, ठीक है। तो सारे के सारे बच्चे NCERT का एक्सरसाइज 1.1 ओपन करके तैयार हो जाइए। देखिए मैं क्वेश्चन कह रहा हूं, देखिए सिंपल सी बात है, सबके पास बुक होगी, है ना, नहीं मैं आज क्वेश्चन बोल भी रहा हूं। अब आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 1 आपसे ये कह रहा है बच्चों कि which of the following set are, uh, which of the following are sets, नीचे दिए गए कौन कौन से क्या हैं, सेट हैं। फिर आपसे क्या पूछ रहा है बच्चों, आपसे पूछ रहा है जस्टिफाई योर आंसर, ठीक है। मैंने कहा ठीक है भाई, चलो कुल मिलाकर के नाइन, नौ क्वेश्चंस है पहले में। तो आइए सबको बारी बारी से हम लोग क्या करते हैं, डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखिए बोल रखा है the collection of all month of a year beginning with the letter J. तो मैंने आपको पिछले video लेक्चर में क्या बताया था कि सेट क्या होता है, मैंने आपको बताया था सेट क्या होता है, व्हाट इज द सेट। तो मैंने बताया था कि well defined collection, uh, well defined collection of objects, मतलब ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो कि क्या है, वेल डिफाइंड है, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, सेट कहते हैं। तो अब आप इसी सेट की डेफिनेशन से जो वेल डिफाइंड हो, और मैंने एक, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बताया था कि पर्सन टू पर्सन वेरी नहीं करना चाहिए। क्या नहीं करना चाहिए बच्चों, पर्सन टू पर्सन वेरी नहीं करना चाहिए। क्या नहीं वेरी करना चाहिए, जो टर्म्स है जो आप डिफाइन कर रहे हैं, definition person to person vary नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो आइए बच्चा पार्टी, सबसे पहला हम लोग स्टार्ट करते हैं, है ना। सबसे पहला पार्ट हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करके चलते हैं। देखिए क्या है कहानी, देख के चलते हैं हम लोग। देखिए सबसे पहला है the collection of all month of a year, मतलब कि एक, आ, जो ईयर के पूरे मंथ होते हैं, आपको पता है एक ईयर में 12 मंथ होते हैं, लेकिन बोल रहा है कि आपको कलेक्शन केवल उन्हीं मंथ का लेना है जो क्या है, beginning with the letter one, letter J, जिनकी शुरुआत लेटर जे से होती है। तो आपको पता है वेल डिफाइंड है, किसी से भी आप बोलोगे, किसी भी पर्सन से बोलोगे बताएगा जनवरी है ना, जून, जुलाई है ना, ये है फिक्स है। तो सिंपल सी बात है, आपको पता है कि बिल्कुल क्या है, वेल डिफाइंड है कि भाई जनवरी आएगा, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई है ना, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये होते हैं। तो देखिए जे से शुरू होने कौन कौन से, ये जनवरी है, जून है, जुलाई है, ये केवल 3 मंथ आपके क्या है, फिक्स हैं। तो ये हमारा क्या है, सेट है। बात समझ गए, क्योंकि ये वेल डिफाइंड है। चलिए तो yes it is a set. आइए दूसरा बात करते हैं, द collection of 10 most talented writers in India, writers of India.
ये क्या है बच्चा, सेट नहीं है। इसके पीछे रीजन क्या है, क्योंकि ये देखिए ये वेल डिफाइंड नहीं है। क्योंकि देखिए किसी, किसी के लिए जैसे मान लीजिए कोई चेतन भगत क्या है, हमारे राइटर हैं, ये नॉवेल्स लिखते हैं, इनकी नॉवेल्स बहुत लोगों को पसंद आती है, लेकिन क्या होता है कुछ लोगों, कुछ लोग क्या करते हैं, इसका विरोध करते हैं, है ना, या इन, इनके नॉवेल लिखे हुए नॉवेल को क्या करते हैं, पसंद नहीं करते हैं। तो सिंपल सी बात है, वो उनके लिए अच्छे राइटर तो नहीं हुए। तो आप मोस्ट टैलेंटेड राइटर को आप कलेक्शन, आप सेट नहीं बोल सकते। कलेक्शन अगर मैं कर लूँ तो उनको आप सेट नहीं बोल सकते क्योंकि वो वेल डिफाइंड नहीं है। किसी के ओपिनियन में वो अच्छे राइटर है, किसी के ओपिनियन में वो खराब राइटर है। बात समझ गए, इसलिए ये सेट नहीं है। आइए हम लोग बातचीत कर ले, कर लेते हैं। अब तीसरा बोला बच्चा, a team of 11 best cricket batsman of the world, है ना, a team of 11 best cricket, cricket batsman of the world. तो देखिए ये भी क्या है बच्चा, ये भी हमारा क्या है, सेट नहीं है। क्योंकि सिंपल सी बात है, कोई देखिए कोई कितना भी अच्छा खेले, है ना, कोई कितना भी बढ़िया खेले, कभी-कभी वो खराब भी पारी खेलता है, है ना। तो सब, सबकी ओपिनियन में, जैसे मान लीजिए विराट कोहली एक अच्छे बैट्समैन है, है ना, लेकिन किसी के पॉइंट ऑफ व्यू से वो अच्छे बैट्समैन है, किसी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, खराब बैट, बैट्समैन है, है ना। तो इस तरीके से आप बात कर सकते हैं। तो यानी कि पर्सन टू पर्सन ओपिनियन क्या करेगा, वेरी करेगा, अलग-अलग होगा। इसलिए क्या है, वेल डिफाइंड ना होने के कारण ये सेट नहीं है। आइए हम बात करते हैं कलेक्शन ऑफ ऑल द फिर अगला फोर्थ नंबर बोला है बच्चों, the collection of all boys in in your class. अब collection of all boys in your class, अब तो ये तो बात क्या है, बिल्कुल वेल डिफाइंड है, क्योंकि आपके क्लास में कितने बच्चे हो सकते हैं भाई, 10 हो सकते हैं, 20 हो सकते हैं, 50 हो सकते हैं, 100 हो सकते हैं, मतलब जितने हैं वो तो फिक्स है ना कि आपकी क्लास में कितने बच्चे हैं, फिक्स बच्चे हैं, ठीक है। तो ये क्या है, हमारा सेट है। अब आगे बातचीत करते हैं द collection of all natural numbers less than 100, बिल्कुल ये भी सेट है। Collection of all natural number less than 100, इसका मतलब होता है जितने भी हमारे नेचुरल नंबर्स हैं 100 से कम, वो सब के सब क्या है, वेल डिफाइंड, क्योंकि नेचुरल नंबर आपको पता है कहाँ शुरुआत होती है, 1 से शुरुआत होती है, 100 से छोटा यानी 99 तक जाओगे तो किसी से पूछोगे सब बताएंगे 1 टू 99, तो ये क्या है, वेल डिफाइंड है, इसलिए क्या हो गया, हमारा सेट हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद collection of novels written by the writer Munshi Premchand. अब देखो नॉवेल किसके थ्रू लिखा गया है, मुंशी प्रेमचंद के थ्रू। तो सिंपल सी बात है, ये क्या है, सेट होगा, क्योंकि सिंपल सी बात है जो भी आप उठाओगे नॉवेल, उपन्यास जिसको बोलते हैं ना, वो क्या होगा, मुंशी प्रेमचंद ने ही लिखा है, वेल डिफाइंड है, इसलिए हमारा ये सेट है। अच्छा, तो एक बात ध्यान रखिएगा, मैं यहाँ पे क्योंकि ये जो एक्सरसाइज 1.1 है बहुत ही क्या है, बिल्कुल ये डेफिनेशन बेस्ड एक्सरसाइज है, तो जिस बच्चे को डेफिनेशन पता होगी वो आराम से इसको सॉल्व कर सकता है। तो इसको आप अपनी नोट्स में जरूर सॉल्व कर लेंगे, ठीक है, जो करने लायक होगा हम यहाँ पे करेंगे, ठीक। तो इसके बाद बोला है बच्चों, अगला बोला है the collection of all even integers, collection of all even integers. तो देखिए ये भी क्या है, ये भी क्या है, वेल डिफाइंड कलेक्शन है। तो सिंपल सी बात है, ये क्या होगा हमारा, ये सेट होगा, क्योंकि इवन इंटीजर्स क्या होते हैं, टू फोर सिक्स है ना, एट, ये सब क्या है, इवन इंटीजर्स है। तो ये हमारे क्या है, वेल डिफाइंड है। आइए आगे बातचीत कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। उसके बाद बेटा इसमें बोल रखा है द collection of all questions in the chapter. तो सिंपल सी बात है, collection of all questions in the chapter, तो चैप्टर में क्वेश्चन तो फिक्स होंगे ना। जैसे मान लो किसी चैप्टर में सिक्सटीन है तो सिक्सटीन ही क्वेश्चन तो होंगे, कि किसी से भी पूछोगे तो ये वेल डिफाइंड है, ये भी क्या है हमारा सेट है। अब आगे बात करते हैं tenth, ninth number, a collection of most dangerous animal of the world. ये बेटा कलेक्शन ऑफ कह रहा है कि आप क्या करिए, collection of most dangerous animal in the world, तो वो ये सेट नहीं है क्योंकि ये भी वेल डिफाइंड नहीं है, क्योंकि मोस्ट डेंजरस का आप डेफिनेशन नहीं बता सकते। क्योंकि देखिए हमारे आपके लिए अगर एक, अ, सपोज that एक, अ, सांप निकल जाए, स्नेक, तो हम लोग क्या करेंगे, भाग खड़े होंगे, है ना, वहाँ से कि हाँ कि आ गया आ गया, है ना, काट लेगा तो अभी डेथ हो जाएगी, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तमाम तरीके के हम लोग कयास लगाने लग जाते हैं। लेकिन वहीं पे स्नेक क्या करते हैं, कुछ लोग उसको पाले रहते हैं, है ना, पेट एनिमल हो जाता है उनका। तो सिंपल सी बात है, वो क्या है उनके लिए क्या डेंजरस है क्या नहीं, बट मेरे लिए क्या हो गया, वो डेंजरस हो गया। तो ये वेल डिफाइंड नहीं है, it is not a well defined, so it is not a set. Okay, आइए हम लोग बातचीत करते हैं आगे। तो बेटा ये सब था, है ना। अब देखिए question number two, question number two देखिए पहले video लेक्चर में ही मैंने आपको बात बता दी थी। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है कि लेट सेट ए, है ना, तो set A is equal to, देखो बोल रखा है सेकंड नंबर क्वेश्चन आपसे बोल रखा है कि एक सेट है ए इज इक्वल टू, ऐसे दे रखा है set A is equal to one two three four five six, one two three four five और सिक्स, ठीक है। आपसे क्या बोल रहा है बच्चों कि insert द appropriate symbol belongs to और डज नॉट बिलोंग्स टू। तो बोल रहा है कि आप सिंबल बनाइए, इसको बोलते हैं बिलोंग्स टू और इसको बोलते हैं डज नॉट बिलोंग्स टू, है ना। इसका मतलब आप क्या समझे, ये जो साइन बना रहा हूं इसको बोलते हैं बिलोंग्स टू। हमने आपको लिख के समझाया था फर्स्ट video लेक्चर में, इसको क्या बोलते हैं, बिलोंग्स टू। क्या बोलते हैं, बिलोंग्स टू, या इसको क्या बोलते हैं, does not belongs to, does not belongs to. बात समझ गए, डज नॉट बिलोंग्स टू। आपको अप्रोप्रिएट सिंबल भरना है। अब मैं बताता हूं क्या क्या है, ठीक है। तो आप इस बात को समझ के चलेंगे। अब यहाँ पे सिंबल क्या क्या है मैं आपको दिखा रहा हूं। मतलब, अ, क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहला ऐसे बोल रखा है कि फाइव डैश डैश ए, है ना। सेकंड नंबर क्या कह रहा है आपसे, मैं सारे क्वेश्चंस लिख के आपको दिखाता हूं। एट Eight dash dash A. Third number आपसे बोल रहा है ज़ीरो डैश डैश ए। फिर क्या हो जाएगा, फोर्थ नंबर आपसे कह रहा है फोर डैश डैश ए, ठीक है। फिर फिफ्थ नंबर क्या कह रहा है, टू डैश डैश ए। फिर आपसे सिक्स नंबर क्या कह रहा है, टेन डैश डैश ए, ठीक है बच्चों। ये देखिए ये सारे क्वेश्चंस दे दिए हैं, ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस दे दिए हैं। अब आपको अप्रोप्रिएट सिंबल भरना है बिलोंग्स टू। अब इसका मतलब क्या होता है, मैंने फिर बोल रहा हूं, मैं बता चुका हूं, लेकिन एक बार फिर बताता हूं। अब बिलोंग्स टू आप तब लगाओगे जैसे सेट ए के जितने इसमें लिखे गए नंबर्स हैं, ये सब क्या है, एलिमेंट है। तो अगर वो सेट ए का एलिमेंट है कोई भी तो उसको बोलते हैं बिलोंग्स टू। वहां पे क्या लिखते हैं, बिलोंग्स टू, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम बोले थ्री क्या है, तो three is a set element of set A, तो हम बोलेंगे थ्री बिलोंग्स टू ए। अगर नहीं है तो डज नॉट बिलोंग्स टू, ऐसे कर देंगे, ठीक है। वही यहाँ पे सिंबल को क्या करना है, भरना है। तो चलिए बताइए, बताइए सभी बच्चे, यहाँ क्या होगा, फाइव देखिए है, बिल्कुल है, तो यहाँ क्या लगेगा, बिलोंग्स टू, ठीक है। अब मुझको बताइए एट है, नहीं है, तो यहाँ क्या लगेगा, डज नॉट बिलोंग्स टू, ठीक है। अब यहाँ बताइए जीरो है, नहीं है, तो क्या हो जाएगा, does not belongs to. Four है, बताइए फोर है, यहाँ पे फोर है, बिल्कुल है, तो क्या हो जाएगा, बिलोंग्स टू। अब बताइए फाइव, अ, टू है, बिल्कुल है, तो क्या हो जाएगा, बिलोंग्स टू। वन है, सॉरी टेन है, नहीं है, तो क्या हो जाएगा, डज नॉट बिलोंग्स टू। देखा, अप्रोप्रिएट सिंबल को हमने क्या कर दिया, भर दिया, ठीक है। आई होप आपको बातें बहुत अच्छे समझ में आ रही होंगी। इसी तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, ठीक है। तो चलिए एक बार video पॉज, अ, पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे, अगले क्वेश्चन की बातचीत करते हैं। ओके बच्चों, आइए क्वेश्चन नंबर थ्री की बातचीत करते हैं हम लोग। चलिए देखते हैं question number three, question number three की बातचीत कर लेते हैं हम लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है। Question number three, question number three is saying that, question number three is saying that कि write द following sets in roster form. अब जो नीचे के जो Sets है उसने दे रखे हैं उसको रोस्टर फॉर्म में लिखना है। रोस्टर मतलब समझते हो ना आप, टेबुलर फॉर्म, यानी लिस्ट बनानी है। लिस्ट कैसे बनाते हो, कॉमा लगा लगा करके, यानी कि कॉमा बनाने वाले में लिखना है, ठीक है। यानी वो सेट बिल्डर फॉर्म दिया है, आपको लिस्ट फॉर्म में बनाना है। कैसे बनाते हैं मैं आपको देखिए शुरू के, मैं इसमें देखो छह क्वेश्चन है, मैं आपको शुरू के तीन क्वेश्चन बना के दिखाता हूँ, ठीक है। देखिए पहला जैसे दे रखा है, फर्स्ट बोल रखा है ए, क्या बोल रखा है, x such that x is an, is an integer, क्या बोला है, इज एन इंटीजर एंड जो बोला है x है वो सेवन से छोटा है लेकिन माइनस थ्री से क्या है, ग्रेटर है, ठीक है, ये ऐसे दे रखा है। तो चलिए <coughs> बना के देखते हैं, है ना। चलो एक और लिख लेते हैं साथ ही साथ, है ना, इसका दूसरा भी लिख लेते हैं, इतने में तो हो ही जाएगा। दूसरा भी लिख लेता हूं मैं। Set B is defined as x such that x is an natural number, is an natural number, is an natural number, is an natural number less than, less than 6, है ना, नेचुरल नंबर लेस देन 6, ये भी है। अब चलो थर्ड क्वेश्चन में लिख देता हूं, set C is defined as x such that x, है ना, is a two digit number, is a two digit number, दो डिजिट का नंबर है, two digit number, two digit natural number, two digit क्या बोला है, natural number, two digit natural number such that the sum of digit, such that क्या बोला है, such that the sum of digit, the sum of digit is 8, digits, digits is 8। ये देखिए हमने शुरू के तीन क्वेश्चंस आपके लिए लिख दिए। अब समझिए मेरी बात को ध्यान से, कैसे करेंगे इसको सॉल्व, आइए समझते हैं। देखिए, देखिए बच्चों यहाँ पर क्या दे रखा है कि x such that x is an integer and, and, and क्या है, x की जो वैल्यू है इंटीजर कहाँ से कहाँ तक लेना है आपको, 7 से छोटा लेकिन माइनस थ्री से बड़ा। तो कैसे लिख दोगे इसको, तो रोस्टर फॉर्म क्या हो जाएगा आपका, यहाँ मैं लिख देता हूँ कौन सा form, roster form, roster form. तो सिंपल सी बात है, रोस्टर फॉर्म क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से रोस्टर फॉर्म क्या हो जाएगा, तो माइनस थ्री से बड़ा तो minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five, six. ये देखिए आपका क्या है बच्चों, ये हमने रोस्टर फॉर्म में क्या कर दिया, लिख दिया। ठीक, आगे चलिए सेट बी का रोस्टर फॉर्म बताइए, x such that x is an natural number less than 6। Natural number क्या है, लेस देन 6 है, तो तुम समझ गए नेचुरल नंबर कहाँ शुरुआत होती है, 1 से मैंने बताया था आपको वीडियो लेक्चर में। तो 1 2 3 4 5, बस लेस देन 6 बोला है तो 6 नहीं लेना है, क्योंकि वो बोल क्या रखा है, लेस देन 6 बोल रखा है। ठीक है, आइए तीसरा बात करते हैं, C x x such that x is a 2 digit natural number. अब एक्स एक ऐसा 2 डिजिट नेचुरल नंबर है such that the sum of digit is 8, यानी कि संख्याओं का योग कितना है, 8 है। तो ऐसा 2 डिजिट नंबर कौन कौन से हो सकते हैं जिनकी संख्याओं का योग क्या हो सकता है, 8। फटाफट जरा बताइए, बताइए, सोच के बताइए तुरंत तुरंत क्या हो सकता है, जल्दी बताइए तो। सारे के सारे बच्चे मुझे क्या करें, फटाफट बताएं क्या क्या हो सकता है। वन सेवन, बताइए फटाफट, वन सेवन टू सिक्स क्या हो सकता है? वन सेवन, भाई दोनों को जोड़ोगे क्या करो, दो, दो, दो टू डिजिट है, ऐड करोगे कितना आएगा, एट, टू सिक्स हो सकता है, है ना। और बताइए तो क्या हो जाएगा, two six three five four four, फिर थ्री फाइव, फिर टू सिक्स टू सिक्स। अच्छा थ्री फाइव क्यों करोगे, थ्री फाइव तो हो चुका है ना, तो थ्री फाइव हो गया, फोर फोर हो गया, फिर हो जाएगा फाइव थ्री हो जाएगा, फिर कितना हो जाएगा सिक्स टू हो जाएगा, फिर कितना हो जाएगा सेवन वन हो जाएगा, ठीक। और बताइए कितने नंबर पॉसिबल हैं, और बताइए फटाफट बताइए क्या हो सकता है। एट जीरो हो सकता है, क्या हो सकता है एट जीरो। ये देखिए इतने नंबर आपके क्या है पॉसिबल है, देख लीजिए, जिनको आप जिन दो डिजिट के नंबर हैं इनको ऐड आप करेंगे। अब देखिए क्या कहोगे सर जैसे वन सेवन था तो आपने सेवन वन कर दिया, थ्री फाइव था आपने फाइव थ्री कर दिया, लेकिन एट जीरो है तो आप जीरो एट क्यों नहीं करते बेटा? Zero eight is not a two digit number, ठीक है ना, is not a two digit number, क्योंकि देखिए जीरो अगर नंबर से पहले लग गया तो कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है, वो एट ही माना जाता है, ठीक है ना, सिंपल सी बात है, है ना, कॉमन सेंस। चलिए तो बच्चा पार्टी, आई होप ये बातें आपको समझ में आई हैं। बाकी के तीन क्वेश्चन जो इसके हैं आप करिए, है ना। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में बताइए, फिर हम सारी बातें करेंगे, ठीक है। लेकिन इसको video पॉज करके आप नोट डाउन कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, आइए हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं, ठीक है। Question number four, question number four क्या कहता है, आइए उसकी भी थोड़ी बातचीत कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है उसकी भी हम लोग बातचीत कर लेते हैं। देखिए question number four is saying that, अब आपको बोल रहा है कि write the following as an set builder form, यानी कि अब आपको वो रोस्टर फॉर्म में दिया हुआ है। Now you have to format that roster form into set builder form, यानी कि उनको आपको क्या करना है, सेट बिल्डर फॉर्म में बनाना है। तो आइए देखते हैं, सेट बिल्डर फॉर्म में कन्वर्ट करना है, है ना। राइट द फॉलोइंग बोला है, write the following, write the following किस फॉर्म में, in set builder form, in set बिल्डर फॉर्म। आइए देख लेते हैं सेट बिल्डर फॉर्म क्या होता है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, पहला क्वेश्चन ले दे रखा है थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, ये सेट दे रखा है, है ना, इतने में तो लिख ही दूंगा मैं। दूसरा क्या बोल रखा है, दूसरा आपसे बोल रखा है two four six two four eight sixteen thirty two, ये दे रखा है। तीसरा भी लिख ही लेते हैं लगे हाथ, है ना, तीसरा भी लिख लेते हैं, यहाँ तक तो हो ही जाएगा। तीसरा दे रखा है five twenty five one twenty five six twenty five, है ना। चलो ये तीन क्वेश्चंस मैंने लिखे हैं शुरू के, चलिए करते हैं, आपको एक आइडिया देते हैं करने का, है ना, फिर आप उसी हिसाब से करेंगे। चलिए देखिए कहानी क्या है, पहले वाले को अगर आप सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो इसको आप सेट बिल्डर फॉर्म में कैसे लिखेंगे, तो आप कहेंगे देखिए सर सेट बिल्डर फॉर्म में एक तो ऐसे लिखता ही है एक्स सच दैट एक्स, मतलब एक्स हमारा एक एलिमेंट है और सच दैट ऐसा एलिमेंट है एक्स, है ना। अब कैसा एलिमेंट है हमारा एक्स, जल्दी बताइए फटाफट, कैसा एलिमेंट है, तुरंत बताइए एक्स हमारा कैसा एलिमेंट है। तो आप देख क्या पा रहे हैं, ये x is equal to two की पावर एन या टू की पावर आप कुछ भी लेके चल सकते हैं, where n belongs to natural number, n belongs to natural number. देखिए इसका आप मतलब समझें, देखो यहां लिखा है थ्री, अच्छा थ्री लिखा है ना, हाँ थ्री है, सिक्स है, क्या है उसके बाद नाइन है, इस तरीके से चला चला जा रहा है। तो जरा बताइए क्या लिख सकते हैं आप, बताइए। यहां पे थोड़ी सी मिस्टेक कर दी है ना, इस तरीके से आप समझिए, x is equal to what, three n बोलिए, x is equal to what, three n, number आराम से बन जाएगा। वेयर एन बिलोंग्स टू हम बोल देते हैं कहाँ, नेचुरल नंबर। अभी आगे भी एक चीज लिखनी है, देखो इसको सेट बिल्डर फॉर्म में देखिए यहाँ पे क्या है, थ्री थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यानी ये थ्री की काउंटिंग चल रही है, यानी कि इसका आप टेबल पढ़ रहे हो। कैसे देखो, थ्री थ्री टू जा सिक्स, थ्री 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 जा नाइन, यानी कि थ्री वन जा थ्री, है ना, फिर थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, है ना, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ऐसे आप चल रहे हैं। यानी आप देख रहे हैं कि थ्री तो फिक्स है, पैटर्न कैसे हमने बनाया, ये ये पैटर्न कैसे हमने बना लिया कि x is equal to three n कैसे बोल दिया हमने, तो हम इसी बात को एनालाइज कर रहे हैं, ठीक है ना। तो क्या है इसी बात का एनालिसिस, देखो थ्री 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 तो सब में फिक्स है, हमने थ्री का क्या कर दिया फिक्स, लेकिन यहाँ पर देखिए नंबर यहाँ पे चेंज हो रहा है, वन टू थ्री फोर, यानी कि हमने इसको वन टू थ्री फोर कौन सा होगा, तो इसको हमने लेट कर लिया एन, और हमने बोल दिया n belongs to natural number. देखो नेचुरल नंबर की शुरुआत कहाँ से होती है, वन से, तो आप यहाँ पे एन की वैल्यू क्या पुट करोगे, वन, तो एन की वैल्यू वन, तो थ्री वन जा थ्री। देखिए सेट में मिला कि नहीं मिला, ये फिर आप बोलोगे थ्री टू जा सिक्स, टू रखोगे, नेचुरल नंबर में टू भी तो आता है, टू रखोगे आप तो थ्री टू, थ्री टू जा क्या मिलेगा, सिक्स मिलेगा, थ्री थ्री जा क्या मिलेगा, नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व। लेकिन कहोगे सर सारी बातें समझ में आ गई आपके, लेकिन एक चीज तो बताइए, क्या आपने नेचुरल नंबर बोल के छोड़ दिया, क्या ये कंप्लीट हो गया क्या? क्योंकि नेचुरल नंबर तो पता नहीं कहाँ तक जाती है, इन्फानाइट तक हम चले जाएंगे, लेकिन हमें सेट तो ट्वेल्व तक ही दिया है। तो बिल्कुल आपको ध्यान रखना है कहाँ तक, वन से लेकर के हम कहाँ तक हैं, फोर तक हैं। तो हम यहाँ बोल सकते हैं कि n is greater than equal to one and less than equal to four. आप ये बाउंडेशन या कंडीशन लगा सकते हैं कि जो हमें n लेना है वो वन लेना है या उससे बड़ी लेना है, वन और उससे बड़ी, और जो नंबर हमें जहां तक जाना है फोर लेना है या उससे छोटा, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं, तब आप इस बाउंड्री में आ गए। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, हमने इसकी डेफिनेशन लिख दी, यहाँ पे प्रॉपर्टी लिख दी, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं सेट बिल्डर फॉर्म, ठीक। तो हमने बहुत डिटेल में आपको ये बात समझाई। आइए दूसरा बना के चलते हैं हम लोग। चलिए दूसरा हम लोग देख के चलते हैं। चलिए इसका बताइए सेट बिल्डर फॉर्म कैसे लिखेंगे। तो आपको ये कहानी तो लिखनी है कि x सच दैट x, मतलब x हमारा ऐसा है कि x is equals to, <coughs> अब देखिए आप एनालाइज करिए क्या लिखा है, टू फोर एट सिक्सटीन, यानी आप बताइए टू की पावर अगर आप वन लिखते हैं, चलो ठीक है, क्योंकि देखो यहाँ पे कोई चीज़ तो ऐड नहीं हो रही है, अब मल्टीप्लाई करने पर भी ज़्यादा दूर नहीं जा रहे हैं हम लोग, है ना। इसका मतलब है पावर में नंबर चल रहे हैं। जब ऐसा देखते हैं तो किसमें चल रहा है, पावर में नंबर चल रहा है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, टू की पावर वन, फिर टू की पावर टू क्या होता है फोर, फिर टू की पावर थ्री क्या होता है एट, आप देख पा रहे हो टू की पावर फोर क्या होता है सिक्स, सिक्सटीन, और टू की पावर फाइव क्या होता है थर्टी टू। यानी आप देख क्या पा रहे हैं कि देखिए हमने बेस में जो टू नंबर्स, देखो नंबर्स जो लिखे हैं सबको क्या कर दिया है, फिक्स तो कर दिया, लेकिन ऊपर पावर चेंज हो रही है। पावर चेंज होने से हमें नंबर जो इस ब्रैकेट में, करली ब्रैकेट में मिला है ना, लिखा है ना इस सेट में, वो हमें मिल जा रहा है। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है बच्चों कि हमें जो प्रॉपर्टी बनेगी टू को फिक्स रखेंगे, लेकिन ऊपर नंबर चेंज हो रहा है ना, तो वेरी कर रहा है, इसलिए हमने इसको पावर एन बोल दिया। क्या बोल दिया, पावर एन। जहां पर हमारा देखो यहां भी कहां से स्टार्टिंग है, वन से, तो n belongs to natural number, लेकिन कहां से कहां तक, एक से लेकर के फा-, पांच तक, फाइव तक है। तो बोल देंगे कि n greater than equal to one less than equal to what, five. इस तरीके से हम अपना काम करते हुए चलेंगे। तो बात समझ गए, तो पूरा उसका एनालिसिस हमने आपको यहां पर दे दिया, ठीक है। आइए थर्ड नंबर की बातचीत करते हैं। तो आइडिया समझ पा रहे हो कैसे करने हैं क्वेश्चंस को, इसी तरीके से करना है। बाकी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन आपके, आपका है, आप बिल्कुल कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। देखिए हम उसको दोबारा समझा देंगे, बता देंगे अगले क्वेश्चंस को। देखिए इसका सेट बिल्डर फॉर्म तो बिल्कुल आंख बंद करके एक चीज तो लिखनी ही लिखनी है कि x such that x, x हमारा ऐसा है। अब क्या है, तो सिंपल सी बात है, देख लीजिए ये 5 है, है ना, 5 का स्क्वायर क्या होता है 25, और 25 का स्क्वायर क्या होता है 125, और 125 का स्क्वायर क्या होता है 625। यानी हम बात क्या समझ सकते हैं, यहां पर आप देख रहे हो एक बात, कोई बच्चा बता सकता है कि क्या यहां पर हो रहा है, यहां पर क्या हो रहा है बताइए। तो आप देख रहे हैं कि जैसे आप इसमें बढ़ के चले थे, 5 को देखो फिक्स करो, पावर 1 करो, 5 की पावर 1 क्या होती है 5, अब 5 की पावर 2 करिए, यानी 5 का स्क्वायर क्या मिलेगा आपको 25। अब 5 का क्या करिए आप क्यूब करिए तो क्या मिलेगा 125, और 5 की पावर 4 करिए क्या मिल जाएगा आपको 625। यानी बिल्कुल ऊपर वाले की तरफ पैटर्न बन रहा है। तो हम क्या बोल सकते हैं, हमारा जो 5 है वो क्या है फिक्स है, तो 5 फिक्स कर दिया, पावर एन कर दिया, वेयर। अब यहां भी देखो शुरुआत कैसे हो रही है, 1 से हो रही है, तो हम क्या लिखेंगे n belongs to natural number, और जो हमारा n हो जाएगा less than equal to what 4, greater than equal to what 1। देख पा रहे हो, हम इसकी डेफिनेशन लिखते हुए चले जा रहे हैं। तो आई होप आपको सारी बातें समझ में आ रही होंगी कि कैसे हमें क्वेश्चंस को डील करना है। बात समझ गए बच्चों? तो इसको क्या करिए, video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम बातचीत करते हैं। ओके, देखिए बच्चों, अब जो इसके बचे हुए जो क्वेश्चंस हैं, दो और बचे हैं, फोर्थ के दो, वो आप करेंगे, ठीक है, वो आपका होमवर्क है। अगर नहीं आता है तो आप बता सकते हैं बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, ठीक है। उसके बाद हम आपको बता दें, फिर जो आपके दो क्वेश्चंस और बचे हैं, 5 और 6, आई होप कि अब आप उसको टैकल कर पाएंगे। जो 5 है उसको भी आपको ये ऐसे आपको मतलब कि, अ, रो-, सेट बिल्डर फॉर्म में दिया है, रोस्टर फॉर्म में कन्वर्ट करना है, तो आई होप आप उसको कर पाएंगे। नहीं तो नेक्स्ट video लेक्चर में हम उसको भी कवर करेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट video लेक्चर फिर से इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि उसमें हम सारी बातें बताएंगे। बताने के बाद हम अगले video लेक्चर का को-, मतलब अगले एक्सरसाइज का कॉन्सेप्ट भी बताएंगे, इसलिए अगला video लेक्चर इंपॉर्टेंट होने वाला है, सारे के सारे बच्चे उसमें ज्वाइन रहेंगे, ठीक है। मिलते हैं बच्चों अगले video लेक्चर में, तब तक के लिए thank you so much and thanks again for joining us.